Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे sigachi industries के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं, पहले हम लोग देखेंगे कंपनी के हाईलाइट्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और वहाँ डिसाइड करेंगे कि अभी यहाँ पे हम लोग को बाइंग करनी चाहिए कि नहीं। तो कंपनी देखेंगे एक अच्छे वैल्यूएशन पे हम लोग को मिल रही थी, तो एक बार हम लोग इसके अंदर और अटेम्प्ट कर चुके हैं बाइंग की, ऑल्दो यहाँ पे हम लोग का स्टॉप लॉस हिट हो गया था। लेकिन देखेंगे कंपनी एक बेस बना चुकी थी और राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना रही थी। हालांकि वो बात अभी करते हैं चार्ट पे आके। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज अगर हम लोग देखें तो एक स्मॉल कैप कंपनी है, और तो और यहाँ पे return on return on equity और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों अच्छे हैं। यहाँ पे वैल्यूएशन की बात करें तो कंपनी की पी और स्टॉक की पी में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है यहाँ पे। इनफैक्ट स्टॉक की पी दो टाइम कम है इससे इंडस्ट्री की पी से। बुक वैल्यू और करंट प्राइस में देखेंगे तो बुक वैल्यू और करंट प्राइस में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ऑल्दो मोर देन थ्री टाइम्स का यहाँ पे है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है लेकिन फिर भी हम नहीं कहेंगे। इनफैक्ट अगर देखेंगे तो ये वैल्यूएशन कहीं ना कहीं सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ से मीट भी करती है, मतलब इसकी वैल्यूएशन एक तरह से कहेंगे हम जस्टिफाइड भी है। इनफैक्ट अगर और महंगी भी होती है तो थोड़ा सा यहाँ पे बर्दाश्त किया जा सकता है, अभी भी वहाँ तक हम लोग बाइंग कर सकते हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पे सी ए जी आर ग्रोथ काफ़ी तगड़ा है, मतलब 68% ग्रोथ, 21% 25% के आसपास अच्छा मानते हैं, 68% मिल रहा है यहाँ पे आपको। अब यहाँ पे डेट हम लोग देखें तो डेट एकदम मतलब काफ़ी कम है और उसके हिसाब से रिजर्व्स इन्होंने अच्छे खासे मेंटेन करके रखे हैं। नेट प्रॉफिट देखें, सेल्स ईयरली अगर देखेंगे तो हम लोग यहाँ पे 81 से बढ़ के आज 286 के आसपास है। मार्जिन डेफिनेटली थोड़ी सी कम हुई है यहाँ पे, बट बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं है अल्टीमेटली अगर हम लोग देखें तो। बहुत सारी आपको केमिकल इंडस्ट्रीज़ में आप लोग को कंपनियाँ मिलेंगी जिनकी मार्जिन अच्छे तरह से हिट हुई है, बट यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी की मार्जिन बहुत ज़्यादा हिट नहीं हुई है। अब यहाँ पे नेट प्रॉफिट वाइज बात करें तो नेट प्रॉफिट वाइज भी देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी के प्रॉफिट्स लगातार बढ़ रहे हैं। यहाँ पे अ, मतलब मार्जिन अगर हिट नहीं हुई तो उसका मतलब एक सेंस ये बनता है कि कंपनी के प्रोडक्ट की वैल्यू है और कंपनी अल्टीमेटली अपने कस्टमर्स के ऊपर जो बिजनेसेस को अपना ये केमिकल्स बेच रहे हैं, अपना एंड प्रोडक्ट बेच रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं ये अपना जो एक्सपेंस है, जो कॉस्ट बढ़ रही है, वो पास ऑन कर रहे हैं। तो यहाँ पे कई हद तक हम लोग ये चीज़ कंक्लूड कर सकते हैं, इसलिए कंपनी की मार्जिन कम नहीं हो रही है। तो ये एक स्ट्रेंथ का सिग्नल है। और नीचे आएंगे, यहाँ पे देखेंगे कैश फ्लो वाइज तो कैश फ्लो वाइज पॉजिटिव है। यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 48% के आसपास ही बनी हुई है। एफ आईज़ की होल्डिंग, एफ आईज़ ने थोड़ा सा एग्जिट किया है यहाँ पे, डी आईज़ ने भी एग्जिट कर लिया है, पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे बढ़ गई है। अब चार्ट्स पे देखेंगे तो चार्ट्स पे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बन रहा है यहाँ पे। राउंडिंग बॉटम के साथ साथ देखेंगे तो यहाँ पे हम लोग को एक breakout भी मिल चुका है। तो अल्टीमेटली breakout का होता है जब राउंडिंग बॉटम में, तो हम कहते हैं कि टारगेट अपना ऑल टाइम हाई के आसपास होता है। हालांकि यहाँ पे ऑल टाइम हाई थोड़ा सा बड़ा था जब breakout यहाँ से मिल रहा था, तो उस हिसाब से देखोगे तो वो 106% है। तो अकॉर्डिंगली इसके टाइम भी लगेगा ऐसा टारगेट अचीव करने में, हो सकता है 6-7 महीने लग जाए आराम से।
तो अभी देखेंगे यहाँ पे एक हम लोग को breakout मिल चुका है, तो अभी करना क्या चाहिए हम लोग को, एक देखेंगे तो इस रेंज से भी ब्रेक कर चुका है, मतलब यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस ले चुका है पहले, इसलिए एक रेंज भी है। और तो और देखेंगे यहाँ से गैप डाउन खुला था, तो एक ये हमेशा कहते हैं कि गैप अप या गैप डाउन एक रेजिस्टेंस या सपोर्ट की तरह अच्छा काम करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे इस लेवल को थोड़ा सा क्लियर करके भी यहाँ पे खड़ा हुआ है। तो अभी करना क्या है हम लोग को, यहाँ पे सिंपल हम लोग वेट करेंगे कि कल मार्केट इन लेवल्स के ऊपर निकल जाए, क्योंकि यहाँ पे गैप खुला था, तो थोड़ा सा यहाँ पे देखेंगे कि कंपनी रेजिस्टेंस ले रही है बार बार, तो छोटा सा इसको भी क्लियर करने देंगे, फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे एक पोजीशन बना सकते हैं जिसका स्टॉप लॉस बहुत ही छोटा, सिर्फ इस लेवल के आसपास हम लोग को लेना है। यहाँ पे स्टॉप लॉस लेंगे इसका, अगर हम लोग कैलकुलेट करें इन लेवल से ऊपर निकलते ही बाय करेंगे हम, तो यहाँ पे मान लेते हैं तो पाँच परसेंट के आसपास यहाँ पे हम लोग को एक स्टॉप लॉस लगेगा पाँच से छः परसेंट का। पहला टारगेट आपका थ्री नाइन्टी थ्री परसेंट का होगा, उसके ऊपर भी आप लोग और इसके अंदर टारगेट ले सकते हैं जो कि ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट और आप लोग यहाँ तक के लिए ले सकते हैं। इनफैक्ट थर्टी परसेंट तक आ जाएगा ये, इन लेवल्स तक ले सकते हैं। इसके ऊपर भी जाता है तो आप लोग अगर र-, रखना चाहते हो तो रख सकते हो। अगर आप लोग स्विंग ट्रेडर हो, बीस तीस परसेंट पे प्रॉफिट बुक करना चाहते हो तो ये हेल्दी स्पेस होगा आपका प्रॉफिट बुक करने के लिए, क्योंकि ऊपर फिर देखेंगे तो थोड़ा सा कहीं भी रेजिस्टेंस ले सकता है, क्योंकि यहाँ से कुछ डिफाइंड नहीं है, बहुत तेज़ी से यहाँ से मार्केट गिरी थी, तो कोई अपना नया लेवल्स बनाने के लिए हो सकता है रेजिस्टेंस ले, हो सकता है नीचे आए, वो थोड़ा सा आपके लिए डेंजरस एरिया हो जाएगा। लेकिन अगर इस लेवल को क्लियर करता है तो बहुत तेज़ी से भी कर सकता है। तो ये बेट अगर आप लोग लेना चाहते हो तो लेना, नहीं तो अगर आप लोग बीस तीस परसेंट वाले हो तो निकल सकते हो। अगर थोड़ा लंबा इसको रख सकते हो तो डेफिनेटली रखने की कोशिश कर सकते हो आप लोग, अल्टीमेट टारगेट लेके यहाँ पे सिक्स थर्टी फाइव तक का। तो अभी तक के लिए चलेंगे। अ, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेव रखना। Okay bye.